छे अप्रेल दोहजार बाईस पहला पार्ट दानियल का ग्रंथ अध्याय तीन पदसंख्या 14-20 तथा 24-49-50 91-95 तक नबुकद नेजर ने कहा शद्रक मेशक और अबदिन गो क्या ये बात सच है कि तुम लोग न तो मेरे देवताओं की सेवा करते और ना मेरे द्वारा स्थापित स्वर्ण मूर्ति को अराधना करते हो क्या तुम लोग अब तुरही, वंशी, सितार, सारंगी, वीना और सब प्रकार के वाध्यों की आवाज सुनते ही मेरी बनाई मूर्ति को दंडवत कर उसकी अराधना को तैयार हो यदि तुम उसकी अराधना नहीं करोगे तो उसी समय प्रजुलित भट्टी में डाल दिये जाओगे तब कौन देवता तुम लोगों को मेरे हाथों से बचा सकेगा शद्रक मेशक और अबदन को ने राजा नबुक नेजर को ये उत्तर दिया राजा इसके संबंद में हमें आप से कुछ नहीं कहना है यदि कोई ईश्वर है जो ऐसा कर सकता है तो वह हमारे ही ईश्वर है जिसकी हम सेवा करते हैं वह हमें प्रज्वलित भट्टी से बचाने में समरत है और हमें आपके हाथों से छुडाएगा यदि ये ऐसा नहीं करेगा तो राजा ये जान ले कि हम ना तो आपके देवताओं की सेवा करेंगे और ना आपके द्वारा स्थापित स्वर्ण मूरती की आराध नही ये सुनकर नबुक दनिजने शद्रक मेशक और अबधन गोपर बहुत क्रोध हो गया और उसके चेहरे का रंग बदल गया उसने भट्टी का ताप सामाने से साथ गुना अधिक तेज करने की आक्या दी और अपनी सेना के कुछ बलिष्ट जवानों को अधेश दिया कि वे शद्रक मेशक अबधन को को बांध कर प्रजविलित भट्टी में डाल दें इश्वर की स्तुती गाते हुए और प्रभु का गुनगान करते हुए वे लप्टों के बीच तहलने लगे राजा नबुकदनेजर बड़े अचम्बे में पड़ गया वे घबरा कर उठ खड़ा हुआ और अपने दर्बारियों से बोला क्या हमने तीन व्यक्तियों को बां पहलते देख रहा हुँ चोथा स्वर्गदूत जैसा दिखता है नबुकदनेजर ने धधक्ति भट्टी के द्वार के पास जाकर पुकारा शद्रक मेशक और अब्दनगो सर्वोच ईश्वर के सेव को बाहर निकल आओ इस पर शद्रक मेशक और अब्दनगो आग से बाहर निकल आए ख्षत्रप अध्यक्ष राजपाल और मंत्री गंड तीनों को देखने के लिए एकत्र हुए उनके शरीरों पर आग का कोई लक्षन दिखाई नहीं दे रहा था उनका बाल तक बांका नहीं हुआ था ना ही उनके पजामे जुल से नहीं थे और ना ही जलने की गं अध्यजर बोला धन्य है शद्रक मेशक और अब्दनगो का ईश्वर उसने अपने दूत को भेजा है जिस से वर उसके उन सेवकों की रक्षा करे जिन्होंने ईश्वर पर भरोसा रख कर राजा की आग्या का उलंखन किया और अपने शरीर अर्पित कर दिये क्योंकि वे अ धन्य देवता की सेवा या अराधना नहीं करना चाहते थे यह प्रभु की वानी है इश्वर को धन्यवाद भजन अनुवाक्य हे प्रभु तेरा महिमानवित पवित्र नाम धन्य है सदा सर्वदा प्रशंसनिये महिमामय और सर्वोच हमारे पूर्वजों के प्रभु इश्वर तु धन्य है सदा सर्वदा प्रशंसनिये महिमामय और सर्वोच तेरा महिमानवित पवित्र नाम धन्य है सदा सर्वदा प्रशंसनिये महिमामय और सर्वोच तू अपने महिमानिवत पवित्र मंदिर में धन्य है सदा सर्वदा प्रशंसनिये महिमामे और सर्वोच अनुवाक्य हे प्रभू तेरा महिमानिवत पवित्र नाम धन्य है सदा सर्वदा प्रशंसनिये महिमामे और सर्वोच हे प्रभु तेरा महमानिवत पुवित्र नाम धन्य है सदा सरवदा प्रशंस्निये महमामे और सरवोच तु महागर्थ की थाह लेता और के रूबों पर विराजमान है तु धन्य है सदा सर्वदा प्रशंसनिये महिमामे और सर्वोच अनुवाक्य हे प्रभू तेरा महिमानिवत पुवित्र नाम धन्य है सदा सर्वदा प्रशंसनिये महिमामे और सर्वोच ही प्रभु तेरा मेहमानिवत पुवित्र नाम धन्य है सदा सरवदा प्रशंसनिये महिमामे और सरवोच जैगोष ए मसीहा तेरी महिमा और स्तुति हो अच्छी भूमी पर गिरे हुए बीज वे लोग हैं जो सच्चे और निश्कपट हरदय से वचन सुनकर सुरक्षित रखते हैं और अपने धैरे के कारण फल लाते हैं अनुवाक्य एमसीहा तिरी मेहमा और स्थूति हूँ जिन यहुदियों ने उनमें विश्वास किया उनसे इसा ने कहा यदि तुम मेरी शिक्षा पर द्रिड रहोगे तो सच्मुच मेरे शिश्य सिद्ध होगे तुम सत्यों को पहचान जाओगे और सत्यों तुमें स्वतंत्र बना देगा उन्होंने उत्तर दिया हम इब्राहेम की संतान है हम कभी किसी के दास नहीं रहे आप यह क्या कहते हैं तुम स्वतंत्र हो जाओगे इसा ने उनसे कहा मैं तुमसे ये कहता हूँ जो पाप करता है वह पाप का दास है दास सदा गर में नहीं रहता पुत्र सदा रहता है इसलिए यदि पुत्र तुम्हे स्वतंत्र बना देगा तो तुम सचमुछ स्वतंत्र होगे मैं जानता हूँ कि तुम लोग अबराहम के संतान हो फिर भी तुम मुझे मा डालने की तांक में रहते हो क्योंकि मेरी शिक्षा तुमारे हिर्दे में गर नहीं कर सकी मैंने अपने पिता के यहां यो देखा है वही कहता हूँ और तुम लोगों ने अपने पिता की यहां जो सीखा है वही करते हो उन्होंने उत्तर दिया इब्राहम हमारा पिता है इस पर ईसा ने उन से कहा यदि तुम इब्राहम की संतान हो तो तुम इब्राहम जैसा आचरन करो अब तो तुम मुझे इसलिए मार डालने की तांक में रहते हो कि मैंने जो सत्य इश्वर से सुना वेह तुम लोगों को बता दिया ये इब्राहिम जैसा आचरन नहीं है तुम लोग तो अपने ही पिता जैसा आचरन करते हो उन्होंने इसा से कहा हम विब्चार से पैदा नहीं हुए हमारा एक ही पिता है और वेह इश्वर है इसा ने यहुदियों से कहा यदि इश्वर तुमारा पिता होता तो तुम मुझे प्यार करते क्योंकि मैं इश्वर से उत्पन हुआ हूँ और उसके यहां से आया हूँ मैं अपनी इच्छा से नहीं आया हूँ मुझे उसी ने बेजा है ये प्रभू का सुस्व समाचार ख्रीस्त कीज़े